हाल ही में कुछ दिनों पहले रूस ने दावा किया था कि उसने Corona Vaccine तैयार कर लिया है। ये खबर सुनने के बाद एक उम्मीद की किरण जगी थी कि अब इस महामारी से मुक्ति मिल सकती है। वहीं अब रशिया ने दावा किया है कि वो 10 से 12 अगस्त के बीच Corona Vaccine को लॉन्च कर देगा। आपको बता दें कि ये दुनिया की पहली वैक्सीन है जिससे कोरोना को हराने की कोशिश की जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक वैक्सीन को लॉन्च करने की सारी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। रिपोर्ट की माने तो पहले इस वैक्सीन को रजिस्टर्ड कराया जाएगा, फिर तीन से सात दिनों के अंदर ये वैक्सीन लोगों के लिए बाजार में मिलने लगेगा। पहले रूस ने कहा था कि 15 या 16 अगस्त तक ये वैक्सीन आएगी, लेकिन अब इसे 10 से 12 अगस्त के बीच लॉन्च करने की तैयारियाँ की जा रही हैं। रूस की इस वैक्सीन को Gamaleya national research centre of epidemiology and microbiology ने तैयार किया है। अब तक इस वैक्सीन के जो भी नतीजे सामने आए हैं वो सकारात्मक रहे हैं और इस वैक्सीन को लगाए जाने के बाद व्यक्ति की इम्यूनिटी सिस्टम बेहतर तरीके से काम कर रही है। साथ ही साथ इस वैक्सीन के कोई भी साइड इफ़ेक्ट सामने नहीं आए हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि इस वैक्सीन को 10 अगस्त तक मंजूरी दिलवा सकते हैं। साथ ही ये भी कहा कि सबसे पहले इस वैक्सीन को फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर्स को दिया जाएगा जो कोरोना के इलाज में जुटे हुए हैं। हालाँकि डब्ल्यू एच ओ कोरोना को लेकर समय-समय पर चेतावनी जारी करता रहता है और हाल ही में जारी की गई चेतावनी में डब्ल्यू एच ओ ने कहा था कि ज़रूरी नहीं कि वैक्सीन तैयार हो जाने के बाद इस बीमारी को पूरी तरीके से ख़त्म किया जा सके, इसलिए वैक्सीन की सफलता पर भरोसा करना मुश्किल है। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक दुनिया भर में वैक्सीन का चरण तीसरे फेज़ में पहुंच चुका है। ऐसे कई वैक्सीन हैं जो तीसरे चरण में पहुंच गए हैं, लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि सभी वैक्सीन सफल होंगे, क्योंकि इस महामारी से निजात पाने के लिए दुनिया भर में एक सौ पैंसठ वैक्सीन पर काम चल रहा है, जिनके अलग-अलग फेज़ के ट्रायल चल रहे हैं और 26 वैक्सीन ऐसे हैं जिनके क्लिनिकल ट्रायल जारी हैं।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।